आज ही Doubtnut App डाउनलोड करें। Doubtnut पर होगा अब आपके सभी Maths, Chemistry, Physics और Biology डाउट्स का सफाया। बस अपने क्वेश्चन की फोटो खींचो, उसे क्रॉप करो और तुरंत वीडियो सोल्यूशन पाओ। Download now.
Hello guys, हमारे पास यहाँ पे क्वेश्चन दे रखा है। इसमें हमें बोला गया है कि if mod of z plus three is less than equal to three then find the minimum and maximum values of mod of z plus one. तो चलिए देखते हैं इसका सोल्यूशन कैसे सॉल्व करेंगे हम इसे। तो हमारे पास क्वेश्चन गिवन है यहाँ पे, उसमें जो इक्वेशन है वो है mod of z plus three is less than equal to three. अब मुझे एक फार्मूला पता है कि mod of z one plus z two is always less than और equal to mod of z one plus mod of z two. तो ये इंडिविजुअल मॉड से हमेशा छोटे ही होंगे। तो अब मेरे को ये basic चीज़ें, ये basic हमें पता है, ठीक है। तो अब इसका मैं यूज़ करूँगा तो मैं यहाँ पे क्या लिख सकता हूँ, इसको z plus three minus two is less than equal to, इसको मैं मान लेता हूँ मेरा क्या है z1, और माइनस टू को मैं मानता हूँ मेरा है z2। तो जो मेरा ये हो जाएगा मेरा z1। तो यहाँ पे मेरे पास क्या आ जाएगा, mod of z plus three is plus minus two, minus two का मॉड तो टू ही हो जाएगा। तो यहाँ पे मेरे पास बेसिकली क्या बच रहा है, mod of z plus one, वही चाहिए था हमें और उसकी वैल्यूज़ चाहिए थी। तो mod of z plus three मेरा क्या हो जाएगा, mod of z plus three तो वही आ जाएगा, माइनस टू का मॉड हो जाएगा प्लस टू। तो अब मेरे पास ये हो जाएगा, तो प्लस मॉड, अब मेरे को क्या पता है कि mod of z plus three जो है मेरा, इसकी जो मेरी मैक्सिमम वैल्यू है वो कितनी हो सकती है, थ्री। तो इसकी मैक्सिमम वैल्यू थ्री हो सकती है। तो मेरा mod of z plus one कहाँ तक मैक्सिमाइज करेगा, three plus two five five, और जो minimum वैल्यू हो सकती है वो कितनी हो जाएगी, ज़ीरो। तो इसकी वैल्यू ज़ीरो ही हो सकती है minimum, क्यों, क्योंकि ये तो एक इंटीजर है। तो हेंस ये हो जाएगा मेरा थ्री टू, यहाँ पे टू, तो minimum वैल्यू हो सकती है ज़ीरो और टू से फाइव। तो minimum और मैक्सिमम आ गई हमारी, ये हो जाएगा मेरा इसका answer. Thank you guys for watching this video, hope you like the solution.
Class six से ट्वेल्थ से लेके NEET, I I T, JEE mains और एडवांस के लेवल तक दस मिलियन से ज़्यादा स्टूडेंट्स का भरोसा। आज ही डाउनलोड करें Doubtnut App या WhatsApp कीजिए अपने डाउट्स आठ चार सौ चार सौ चार सौ पर।